नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा कि गोल्ड में जो इवनिंग सेशन था वही इम्पोर्टेंट रहा था और पूरे दिन मार्केट ने कुछ ऐसी मूवमेंट नहीं दिखाई थी कि ना नीचे जा रहा था मार्केट ना ऊपर जा रहा था। जो एक्सपेक्टेशन थी वो इवनिंग सेशन के आसपास से ही थी, प्राइसेस नीचे थे। गोल्ड ने अपने आप को जो स्ट्रेंथ थी उसे होल्ड करके रखा था और वहीं सिल्वर ने एक जो करेक्शन दिखाई हुई थी वो कहीं ना कहीं एक सपोर्ट लेकर थोड़ा सा मार्केट ऊपर आने की कोशिश कर रहा था। इवनिंग सेशन स्टार्ट हुआ साढ़े पाँच बजे, इसमें में मूवमेंट आनी शुरू हो गई थी, प्राइसेस ऊपर और ऊपर, थोड़ी सी करेक्शन के बाद मार्केट काफ़ी ऊपर आकर मतलब अपने आप को ऊपर होल्ड करते हुए क्लोज हो गया। अभी हम देख रहे हैं मार्केट ओपन हो चुका है और प्राइसेस कंटिन्यूअसली एक अप ट्रेंड को कंटिन्यू करके अपने आप को होल्ड कर रहे हैं। ऐसे में क्या किया जाना चाहिए? देखिए, कल दो प्राइस लेवल थे जो हमने रेजिस्टेंस को लेकर हमने बात करी थी। पहला मैंने बताया था कि अगर इंट्राडे अगर आपका कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं, वैसे कुछ उसमें कुछ वो नहीं था आ, कि आ, रिक, मतलब रिकमेंडेशन या मेरा कुछ व्यू नहीं था कि जब तक मार्केट में इवनिंग सेशन या तो स्टार्ट हो तब थोड़ी सी क्लैरिटी आएगी, या फिर अगर आपको ट्रेड कोई लेना है शॉर्ट सेलिंग का आपने ले रखा है तो फोर एट ट्रिपल वन का आप स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए और उसके बाद जो है अगर आपको एक फाइनल एक पोजिशनल स्टॉप लॉस आपको लगाना है तो फोर्टी एट टू नाइन्टी का जो इसका लास्ट वीक का हाई था, बिल्कुल एग्जैक्ट वही लेवल, उस प्राइस को मार्केट ने ब्रेक किया हुआ है और अभी तक उसके ऊपर मार्केट बहुत सक्सेसफुली अपने आप को होल्ड करने में आ, कामयाब है। देखिए, कुछ भी अभी जिस तरीके का व्यू है, कोई भी अगर करेक्शन भी आनी हो तो मार्केट में एकदम से आएगी, इस चीज़ के चांस बहुत कम है। एकदम से करेक्शन आ, आती हुई नहीं लग रही। पहले मार्केट कंसोलिडेट होगा और उसके बाद कुछ करेक्शन के चांसेस बनने लगेंगे, पर इस चीज़ का कोई भी इंडिकेशन अभी हमें चार्ट्स पे नज़र नहीं आ रहा। पर हम रेजिस्टेंस को ज़रूर ध्यान में रखेंगे। रेजिस्टेंस कहाँ पर है, थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं कि प्राइसेस में ये एक कंसोलिडेशन पीरियड था जिसमें मार्केट ने कोई स्ट्रॉन्ग, पर यहाँ पर एक स्लाइटली अप ट्रेंड को मार्केट ने होल्ड किया हुआ था, ब्रेकआउट, और उस ब्रेकआउट के बाद मार्केट ने अभी तक अपने आप को होल्ड किया हुआ है। करंट प्राइस 48,445।
स्ट्रेंथ जो है वो गोल्ड में बनी हुई है। सिल्वर में एक जो रेजिस्टेंस था वो भी हमने देखा, प्राइसेस जो थे वो ब्रेक कर गए ऊपर में, पर वहाँ से सिल्वर में फिर वापस एक करेक्शन आई और फिर अभी हम जो देख रहे हैं, खैर सिल्वर की बात सिल्वर में करेंगे, पर एक जो कोरिलेशन है दोनों चीज़ों में उसकी, उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो गोल्ड में हमें कहीं पर अभी वीकनेस इतनी ज़्यादा बनती हुई नज़र नहीं आई। प्राइसेस जो हैं वो स्ट्रांगली होल्ड कर रखे हैं मार्केट ने, और हो सकता है देखिए एक अच्छा ब्रेकआउट इसने दिखाया हुआ है, पर जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और वो बहुत मेजर रहने वाला है। वो कौन सा होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको लेकर अभी थोड़ा सा हम बाद में बात करेंगे। तो ये एक स्ट्रेंथ है जो अभी हमें नज़र आ रही है। देखिए शॉर्ट सेलिंग में अगर आपने अभी भी होल्ड किया हुआ है, मतलब कल से अभी तक, तो आपको लेवल्स की थोड़ी इंपॉर्टेंस समझ में आती होगी कि लेवल्स क्यों इंपॉर्टेंट हैं, क्यों किस लेवल पे हमें एग्जिट कर लेना चाहिए, किस स्ट्रेटजी को हमें फॉलो करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं। आ, कहीं ना कहीं आपको बार बार ये लगता होगा कि हाँ इस बार गलती कर दी, अगली बार देख लेंगे, और फिर मन में ये आता है कि होल्ड करके देख लेते हैं, मार्केट तो वापस अपने ट्रेंड में आ ही जाएगा। देखिए सारी चीज़ें ठीक है, पर एक प्राइस को ब्रेक होने के बाद मार्केट नेक्स्ट रेजिस्टेंस को देखता है। इसी तरीके से एक प्राइस को ब्रेक होने के बाद मार्केट नेक्स्ट सपोर्ट लेवल को देखता है। हो सकता है कि उसे टेस्ट करे, एटलीस्ट उसके पास जाने की कोशिश तो उसकी पूरी रहती है। थोड़ा सा थ्योरेटिकल है, पर इस चीज़ को हमें समझने की ज़रूरत है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं, यहाँ पर अगर हम देखें तो प्राइसेस थोड़ी सी करेक्शन, फिर ऊपर, और यहाँ पर मार्केट एक कंसोलिडेशन फेज को कंटिन्यू करता रहा। यहाँ पर ये इसने एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बेस बनाया था, इसके नीचे यहाँ पर ये मार्केट आया भी था, पर प्राइसेस में एक जो स्ट्रेंथ थी वो इस तरीके की थी कि नीचे में होल्ड नहीं किया प्राइसेस ने और एकदम से एक ऊपर आए, और तब से लेकर अभी तक मार्केट में एक जो स्ट्रेंथ है वो बनी हुई है फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड फिफ्टी। और थोड़ा सा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ जिस तरीके का एक ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है, प्राइसेस ऊपर, consolidation, crash, strong consolidation, dip, और फिर मार्केट ऊपर, और यहाँ से फिर मार्केट ऊपर जाता हुआ फोर्टी एट फोर फिफ्टी पे अभी इसका करंट प्राइस है। इसमें जो ये स्ट्रेंथ है ये थोड़ा सा ही और अगर कंटिन्यू रहती है आगे के लिए तो इसमें और ज़्यादा तेज़ी आ सकती है। देखिए अगर आपने अब यहाँ पर ना माइंड जो है वो इस तरीके से काम करता है कि अब क्या करें, अब आप एक उस सिचुएशन में आ जाते हैं, लॉस भी आपका बढ़ चुका होता है। मतलब मैं ये सिर्फ उनके लिए बात कर रहा हूँ जो पोजीशन को होल्ड करते हैं। मैं आपको दोनों सिनेरियो को लेके एक बात बताता हूँ।
मान लीजिए कल का आप कोई भी स्टॉप लॉस मान लीजिए फोर एट ट्रिपल वन या फोर एट टू नाइन्टी कुछ भी, यहाँ पर यहाँ पर, ठीक है, आप यहाँ नहीं निकले, यहाँ निकलना होगा। अब जो मार्केट ट्रेड कर रहा है वो थर्ड लेवल को टेस्ट कर रहा है, ठीक है, और करंट प्राइस यहाँ पर है। अब वापस अगर मार्केट नीचे जाने लगे, यहाँ पर मैं बोलता हूँ कि हो सकता है हमने यहाँ पर ख़रीद लिया हो क्योंकि मार्केट ऊपर जाता हुआ जाता हुआ लग रहा है, मतलब शॉर्ट पोजीशन से एग्जिट कर लिया हो। वापस प्राइसेस अगर नीचे जाने लगते हैं, हो सकता है कि हमारा प्राइस इससे थोड़ा सा नीचे हो जहाँ पर हमें वापस सेलिंग नज़र आए। हमें इतना लॉस तो ज़रूर होगा, पर हम उस रिस्क से बाहर बने रहेंगे जो ऊपर में कोई लिमिट हमें नज़र नहीं आती कि प्राइसेस जो है वो और, और कितना ऊपर जाएंगे। तो ये सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि प्राइसेस में एक हमारी एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि हम किस तरीके से काम कर रहे हैं, तब हमारा लॉस जो है, मतलब मार्केट में ये उस चीज़ की बात कर रहा हूँ कि प्राइसेस ऊपर गए और वहाँ से अगर नीचे जा रहे हैं तो हम रीसेल करते, वो रीसेल में इतना लॉस हमारा ज़रूर होता और प्राइसेस वापस नीचे जाने के लिए अपने आप को एक उस कंडीशन में ला रहे होते कि एक डाउन ट्रेंड में वापस आ रहा होता मार्केट, तो वो एक थोड़ा सा लॉस ज़रूर रहता, और भी उस कंडीशन में कि मार्केट अगर यहीं से अगर टर्न ले लेता है तो, अदरवाइज़ अगर ये यहाँ से ऊपर ही जाता रहता है तो, तो आप बिल्कुल ही सेफ़ है, आपके पास आपको फिर शायद खुशी होगी कि मैंने एग्जिट कर लिया, फिर रीसेल का पॉइंट भी आपका एटलीस्ट यहाँ पर आ जाएगा, काफ़ी ऊपर आ जाएगा। खैर थोड़ा सा और आगे चलते हैं। ये सिर्फ मैं इसलिए बताता हूँ क्योंकि कई मेरे पास ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि आप क्या करें। यहाँ पर प्राइसेस नीचे, थोड़ा सा ऊपर, फिर एक अच्छी करेक्शन, कंसोलिडेशन ऊपर, फिर यहाँ से एक डिप लिया, वापस मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। एक इसमें रेजिस्टेंस यहाँ पर है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, उन लेवल्स को आप डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए मैं कुछ ऐसा नहीं है कि मैं जो शॉर्ट सेलर्स हैं उन्हें मैं कुछ डराने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं सिर्फ एक स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ कि हमें किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए। आप ऐसा नहीं है कि अभी आप बिल्कुल ही उस कंडीशन में आ गए हो कि ये चीज़ें वहाँ मैटर करती हैं जहाँ पर आपको उस स्ट्रेटेजी को बनाना भी इस तरीके से होता है कि आपका फंड बैलेंस कितना है, आ, तो आप कहाँ तक देख सकते हैं, किस स्ट्रेटजी को लेके आप एवरेज करने का सोच रहे हैं या फिर एक सिंगल पोजीशन को ही होल्ड करने का सोच रहे हैं, या फिर आपने अपना एक पोर्टफोलियो बना रखा है कि यहाँ पर मैं लॉस देख लूँगा, वहाँ से मुझे प्रॉफिट मिल रहा है, मतलब कुछ भी, बहुत सारी चीज़ें हैं। प्राइसेस ऊपर जा रहे हैं। नेक्स्ट जो एक स्ट्रॉन्ग लेवल है वो क्लोजिंग बेसिस का है, वो है forty eight thousand seven hundred fifty।
ये इसका क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस है। ये अब अगर ब्रेक होता है मतलब अभी करंट प्राइस से एग्जैक्ट 300 पॉइंट ऊपर के ऊपर अगर मार्केट क्लोज हो जाता है तो ठीक है, डेली क्लोजिंग बेसिस पे, मतलब जो करंट प्राइस है यहाँ से भी 300 पॉइंट ऊपर, कम से कम सवा तीन सौ पॉइंट ऊपर इसे क्लोज होना होगा तो मार्केट में और ज़्यादा तेज़ी आ जाएगी। ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ कि अभी क्या कर सकते हैं, देखिए वो एक वो लेवल है जहाँ के बाद और ज़्यादा तेज़ी बन जाएगी, या फिर वो लेवल मार्केट टच करने में भी एक स्ट्रगल करना पड़ेगा। आप अगर करंट लेवल पे देखें तो मैं यहाँ पर बाइंग की रिकमेंडेशन मैं क्लोजिंग के बाद दूंगा। फ्रेश बाइंग, देखिए दो चीज़ें हैं, अगर आपने होल्ड कर रखा है तो आप स्टॉप लॉस करेंगे, अगर आप फ्रेश बाइंग का सोच रहे हैं तो वो मैं सोचता हूँ कि थोड़ा सा मार्केट को अब जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो काफ़ी मेजर है, वो मार्केट होल्ड कर सकता है या नहीं कर सकता ये कहना अभी थोड़ा सा मुश्किल है। स्ट्रेंथ ज़रूर बनी हुई है पर इतनी बन पाएगी या नहीं बन पाएगी, इसमें एक तो सिल्वर ने कुछ ऐसे इंडिकेशन नहीं दिए हुए अभी तक कि मार्केट एक सिंगल डायरेक्शन में मूव कर रहा हो। सिल्वर में बार बार लगातार एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है हायर लेवल से, ठीक है। तो वो एक थोड़ा सा एक ऐसी सिचुएशन है कि अभी थोड़ा बाइंग करना भी रिस्की है और सेलिंग करना तो रिस्की है ही। सेलिंग के लिए आपको जिन जिन लेवल्स का ध्यान रखना है, एक बहुत पास में ही एक प्राइस है 48,270, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है पर ये इतना ज़रूर है कि ये प्राइस अगर ब्रेक होता है तो मार्केट को वापस हाई प्राइस ब्रेक करने में थोड़ा सा मुश्किल रहेगी। ये मैं थोड़ा सा एक बार रिपीट कर देता हूँ। मान लीजिए अभी करंट प्राइस चल रहा है 48,438, यहाँ से मार्केट नीचे आ, आ, आने के लिए एक टर्न लेता है तो एक प्राइस रहेगा 48,270। इसके नीचे अगर मार्केट आ जाता है तो वापस इसका जो हाई प्राइस अभी तक इसने लगा रखा है ये ब्रेक करना गोल्ड के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। सिर्फ इतना ही है। सेलिंग आ जाएगी ये कहना मुश्किल है। सेलिंग के लिए जिस प्राइस को ब्रेक करना है वो है 48,070, और ये भी ऐसा नहीं है कि आज ही आज में मार्केट गिरने लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी ये 400 पॉइंट तो नीचे पहले ब्रेक करेगा, उसके बाद हद से 200 पॉइंट का एक मैक्सिमम और डाउन साइड एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उससे ज़्यादा तो अभी नहीं लग रहा। तो ये सिर्फ एक इंडिकेशन होगा कि अब मार्केट में जो अप ट्रेंड था वो ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। जो रिवर्सल रहेगा, जो मार्केट में एक ट्रेंड जो है नीचे की साइड ले आएगा, वो प्राइस है 47,700। ये सबसे इम्पोर्टेंट लेवल है डाउन साइड के लिए, और ये उनके लिए जिन्होंने शॉर्ट सेलिंग की हुई है और होल्ड करके रख रहे हैं उनके लिए 4870 भी इम्पोर्टेंट है और 48,750 भी इम्पोर्टेंट है। अब इसके बीच में जब तक मार्केट है तब तक थोड़ी वो ये उम्मीद लगा सकते हैं कि मार्केट टर्न कर सकता है। फोर्टी एट सेवन फिफ्टी अगर ब्रेक हो जाता है तो मार्केट में और ज़्यादा अपसाइड के चांसेस बनने लगेंगे। तो ये चार लेवल हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल हैं चारों के चारों आपके लिए। शायद आज की ट्रेडिंग में और आने वाले एक दो दिन तक ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, जिसमें ये वाला प्राइस सिर्फ कुछ देर के लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।